नमस्कार, स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने चैनल Kantry Vlog पे। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आपको कौन सी प्रॉपर्टी परचेज करनी चाहिए और ये आप पे डिपेंड करता है कि आप जनरल पावर ऑफ अटॉर्नी की प्रॉपर्टी परचेज करें या फिर रजिस्टर्ड प्रॉपर्टी परचेज करें। दोनों का अंतर मैं आपको समझाने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे रजिस्टर्ड प्रॉपर्टी की, और आप सभी जानते ही हैं कि रजिस्टर्ड प्रॉपर्टी में टेंशन बहुत कम होती है पेपर को लेके, कि क्योंकि पक्की registry हो जाती है तो किसी और के कब्जे का या फिर जो ज़मीन से संबंधित विवाद है वो लगभग बहुत कम होता है या नाम मात्र का होता है या नहीं होता है बिल्कुल ही, ठीक है। उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती है रजिस्टर्ड प्रॉपर्टी में, क्योंकि आपकी पक्की registry है तो कोई समस्या नहीं है। लेकिन आप सभी जानते हैं कि पक्की registry होने पर, ठीक है, हमें कॉस्ट ज़्यादा पे करनी पड़ती है, यानी कि हमें पैसे ज़्यादा देने पड़ते हैं। और जब हम पैसे ज़्यादा देते हैं तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ ऐसे ही पैसे ज़्यादा जा रहे हैं, उसके बदले में आपको बहुत सारी फैसिलिटीज़ भी मिलती हैं। और वो फैसिलिटीज़ क्या है, जहाँ भी आप रजिस्टर्ड प्रॉपर्टी खरीदते हैं तो वहाँ आपको, अगर मैं शहर की बात करूँ, ठीक है, गाँव की बात नहीं कर रहा मैं, शहर की बात कर रहा हूँ, सिटी की बात कर रहा हूँ। तो शहर की अगर हम बात करें तो आप सभी जानते ही हैं कि शहर में सीवर लाइन बिछी होती है। अगर रजिस्टर्ड प्रॉपर्टी आप खरीद रहे हैं तो सीवर लाइन बिछी होती है, रोड पक्के होते हैं, और जो वाटर सप्लाई है ड्रिंकिंग वाटर की वो भी परमानेंट जो है कि अच्छी होती है, और इलेक्ट्रिसिटी तो होती ही होती है। तो इस तरह से यानी कि हर प्रकार की आपको फैसिलिटीज़ मिलती हैं। ग्रीन एरिया ज़्यादा मिल जाता है। ग्रीन एरिया का मतलब है कि आपको पार्क मिल जाते हैं जहाँ पर आप आराम से शाम को या सुबह जो है मॉर्निंग में अपनी वॉकिंग कर सकते हैं, अपनी एक्सरसाइज कर सकते हैं, खुली हवा में सांस ले सकते हैं। ये प्रॉफिट होते हैं रजिस्टर्ड प्रॉपर्टी। तो रजिस्टर्ड प्रॉपर्टी में आपको हॉस्पिटल्स, स्कूल्स, कम्युनिटी हॉल और भी जो सामूहिक रूप से इस्तेमाल होने वाली चीज़ें हैं वो डेवलप करके मिलती हैं। यानी आपको स्कूल बने बनाए मिल जाते हैं, आपको जो है बैंक्वेट हॉल मिल जाते हैं बने बनाए, जिसे हम बोलते हैं बारात घर। और उसके साथ ही जो है आपको काफ़ी बड़ा एरिया मिलता है हर चीज़ के लिए। बस स्टैंड की सुविधा कर दी जाती है आपके लिए, जो है पॉसिबल होता है तो मेट्रो लाइन भी अच्छी जगह, मतलब कई जगह है, बाकी आपको बस की सुविधा, ऑटो स्टैंड, हर एक चीज़ की व्यवस्था कर दी जाती है। तो ये रजिस्टर्ड प्रॉपर्टी के फ़ायदे होते हैं शहर में मुख्य रूप से, ठीक है। और इन सब के बदले में आपको जो दाम देना पड़ता है वो भी बहुत ज़्यादा होता है। तो सिंपल सी बात आप समझ लीजिए कि अगर आप कहीं पर रजिस्टर्ड प्रॉपर्टी ख़रीद रहे हैं, कहीं पे जो है कि फ़्लैट ख़रीद रहे हैं या फिर फ्री होल्ड प्लॉट ख़रीद रहे हैं, तो वहाँ पर क्या है, वहाँ पर आपको पैसे ज़्यादा देने ही पड़ेंगे, ठीक है। तो ये तो बात होगी रजिस्टर्ड प्रॉपर्टी की, इसके फ़ायदे की, ठीक है ना। और अभी हम इसके नुकसान की बात करते हैं GPA यानी जनरल पावर ऑफ अटॉर्नी की।
अब बात
तो दोस्तों सबसे पहले आपको GPA का मतलब समझना है। देखिए जनरल पावर ऑफ अटॉर्नी, इसका मतलब क्या हुआ, इसका एक सिंपल सा मतलब है कि आपको पावर दी गई है, ठीक है, कुछ भी करने की। घर में आप घर को तोड़ फोड़ सकते हैं, बना सकते हैं, जो जो उसमें लिखा होगा, ठीक है, कि आप क्या क्या कर सकते हैं।
नॉर्मल जो है कि पूरे अधिकार दे दिए जाते हैं कि आप घर बनाओ, आप रहो, आप उसमें तोड़ फोड़ करवाओ, आप जो है उसका किसी भी तरह से इस्तेमाल करो, तो ये आपको एक पावर मिलती है। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि अनऑथराइज कॉलोनी में, यानी जितनी भी अनऑथराइज कॉलोनियाँ हैं दिल्ली में, सत्रह सौ से ज़्यादा कॉलोनियाँ, तो उन सब में क्या था अब तक, अब तो सारी पास हो गई हैं, तो उसका अब जो डाउट हो तो क्लियर हो गया। लेकिन फिर भी अभी यहाँ registry होने में थोड़ा समय लगेगा, छः महीने, साल या दो साल, चार साल या पाँच साल भी मान सकते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट के आप जो वर्क हैं जानती हैं कैसे होता है, धक्का मार चलती है गाड़ी, बैलगाड़ी है अभी भी मेट्रो के टाइम में भी। तो कहने का मतलब ये है कि जनरल पावर ऑफ अटॉर्नी में आपको जो ज़मींदार होता है, यानी ज़मीन का जो मालिक है, वो आपको एक पावर देता है कि भाई ये पावर आप रखो और मैं आज से आपको अपॉइंट करता हूँ कि आप जो है मेरी ज़मीन पर घर बना सकते हो, रह सकते हो, कुछ भी कर सकते हो। लेकिन जो असली मालिक है वो ज़मींदार ही होता है। वो बात अलग है कि ज़मींदार कभी आता नहीं है भगाने की, चल भागो यहाँ से, ये मेरी ज़मीन है, ऐसा नहीं करने आता है, क्योंकि उसने पैसे भी तो लिए होते हैं बदले में। तो जो पावर ऑफ अटॉर्नी आपको मिल रही है, बदले में आप पैसे भी तो दे रहे हो उसको, तो पावर ऑफ अटॉर्नी मिलने पर आप ज़मीन के साथ जो है उसके साथ मतलब जो भी कुछ करना चाहें, बिजनेस करना चाहें या फिर आप जो है घर बनाना चाहें या कोई फैक्ट्री बनाना चाहें, वो आप कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है, जो मतलब सबसे बड़ी समस्या बता रहा हूँ, फिर मैं आपको इसके फ़ायदे भी बताऊँगा। सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है वो ये है कि इसमें हमें एक चीज़ का सामना करना पड़ता है कि भाई मान लीजिए मैं ज़मीन का मालिक हूँ, तो मैं अपनी उस ज़मीन की जो पावर ऑफ अटॉर्नी है वो मैंने ए को दे दिया मान लीजिए, और मेरा कल को मन करता है कुछ और, और मुझे कहीं से ज़्यादा पैसे मिल गए तो मैंने बी को भी दे दिया, फिर मैंने सी को भी दे दिया। तो अब वो पावर मैंने तीन लोगों को दे दी है। अब वो तीन लोग जो है आपस में लड़के मरते रहेंगे, असली मालिक मैं ही हूँ, ठीक है। मैंने तीनों से पैसे ले लिए और जो है तीनों को छोड़ दिया लड़ने के लिए। तो एक तो ये फ्रॉड होने का चांस रहता है, बस यही फ्रॉड है सबसे ज़्यादा जो होता है यहाँ जो अनऑथराइज कॉलोनियाँ हैं। लेकिन ऐसा नहीं कि हरदम फ्रॉड ही होता है, ऐसा बहुत कम देखने को मिलता है, हज़ार में एक दो केस ही ऐसे मिलते हैं। अगर आप जनरल पावर ऑफ अटॉर्नी की ज़मीन खरीदना चाहते हैं तो आपको ज़्यादा दिमाग दौड़ाने की दौड़ाने की जो है कि ज़रूरत नहीं है, दिमाग नहीं लगाना है, ठीक है। बहुत ही सिंपल सी चीज़ है कि आप कभी भी अगर जनरल पावर ऑफ अटॉर्नी की चीज़ें खरीदते हैं, अगर कोई भी ज़मीन खरीदते हैं, तो उसके लिए आपको दो तीन चीज़ों का ध्यान रखना है। सबसे पहली बात कि आप ऐसी कॉलोनी चुनें जो कम से कम 20, 25, 30 साल पुरानी हो, ठीक है। अगर आप इतनी पुरानी कॉलोनी चुनते हैं तो सबसे जो एक बड़ा आ, उसमें फ़ायदा होता है वो ये कि उसके टूटने का जो ख़तरा होता है ना वो बहुत कम होता है। हालांकि गवर्नमेंट तो जब चाहे तब तोड़ सकती है, लेकिन गवर्नमेंट क्या होता है कि पॉलिटिक्स पे सब डिपेंड होता है। तो इसलिए ऐसा नहीं है कि जहाँ पे हज़ारों लोग रह रहे हैं उसको तोड़ के ख़त्म कर दिया जाएगा। जब तक कोर्ट का आदेश नहीं आएगा ना तब तक ऐसा नहीं हो सकता। और कोर्ट का आदेश तभी आता है जब सरकारी ज़मीन पर अनऑथराइज कॉलोनी बसी हो। तो सरकारी ज़मीन पर ना बसी हो, ध्यान रखिएगा इस बात का। कोई भी आप प्लॉट खरीदने जाते हैं, अगर वो सरकारी ज़मीन पर बसा हुआ है तो बिल्कुल ना लें वहाँ ज़मीन, वहाँ कभी भी टूट फूट हो सकती है। हाँ, अगर आप जो है कि तीस साल, बीस साल, पच्चीस साल पुरानी कॉलोनी में ले रहे हैं और जो ज़मींदारों की यानी कि ज़मीन जो है किसी व्यक्ति की थी या ज़मींदार की थी, तो उस पर आप ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस आपको ध्यान रखना है कि कागज़ सही हो, जनरल पावर ऑफ अटॉर्नी किसी एक को ही दी गई हो, चैन पूरी हो, यानी ज़मींदार से लेकर अगर 20 साल 25 साल पुरानी कॉलोनी तो सिंपल सी बात है कि उसमें कुछ भी नहीं तो पाँच या छः या दस चैन तो होगी होगी, पाँच छः तो मिनिमम है ही, पाँच या छः बार तो बिक ही जाता है प्लॉट लगभग, और नहीं बिका तो भी दो तीन तो मिल ही जाती है। तो ये चैन आप बिल्कुल क्लियर देख लें, कौन से डेट की कब की चैन है, किसकी है, सारी चीज़ें मिला लें ढंग से, उसके बाद जो है प्लॉट की बात करें और वहाँ पे जो है कि परचेज करने की कोशिश करें, ठीक है। तो एक तो ये होगी। दूसरी बात कि जब भी आप प्लॉट लेते हैं तो अपने स्तर पे, अपने स्तर पे मतलब कि जैसे आपने प्लॉट लिया जिससे या फिर जिससे लेना चाहते हैं, अपने स्तर पे आसपास अपने कनेक्शन ढूंढिए कि वहाँ क्या कोई आपके जान पहचान का आदमी रहता है, और उसके साथ जो है कि अपनी मीटिंग करिए और उसे बोलिए कि पता लगाओ कि मतलब ये प्लॉट फ्रॉड तो नहीं है। और फिर जो है कि अपने स्तर पे जब आप पता लगा लेंगे, बस जब आपको संतुष्टि हो जाए तो आप खरीद लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। क्योंकि देखिए मैं भी बीस पच्चीस साल से यहाँ पे रहता हूँ और मैं देखता भी हूँ कि फ्रॉड जो करता है ना, वो आपको एक तो औने पौने दाम में ज़मीन देगा और आप लालच में आके ले भी लेंगे। और याद रखिए, कभी भी अगर आपने सस्ते का सस्ता ढूंढने की कोशिश की, जो मार्केट रेट चल रहा है उससे एक हज़ार दो हज़ार रुपये नीचे तो चलिए समझ में आता है, ठीक है, कोई अगर ज़्यादा परेशानी में है तो बेचना चाहता है। लेकिन अगर मार्केट रेट से आधे प्राइस पे मिल रहा हो या सेवेंटी फाइव सत्तर परसेंट पे मिल रहा हो तो इसका मतलब कुछ प्रॉब्लम है, ठीक है, तो इसका ध्यान रखिए, ओके। तो ये तो बात हो गई। अब सबसे बड़ी समस्या है कि यहाँ जनरल पावर ऑफ अटर्नी जो कॉलोनियाँ होती हैं, अनऑथराइज कॉलोनियाँ होती हैं, ये तो आप कागज़ समझ गए। अब सुविधाओं की बात कर लेते हैं। तो सबसे बड़ी जो समस्या है वो ये है कि यहाँ पर पार्क नहीं मिलते जल्दी, ठीक है। गवर्नमेंट ने भाई ज़मीन तो दी नहीं है, ये तो लोगों ने अपनी ज़मीनों को काट पीट के बेच दिया। अब कोई ये थोड़ी चाहेगा कि भाई अगर एक एकड़ ज़मीन है तो आधा एकड़ पार्क बनाए फिर वो आधा एकड़ बेचे, ऐसा तो कोई नहीं चाहेगा। तो इसीलिए जो एक एकड़ ज़मीन है किसी ज़मींदार की, तो एक एकड़ को ही सोचता है कैश मिल जाए उसका, तो वो सारे छोटे छोटे प्लॉट काट के बेच देता है और अपने करोड़ों रुपए बना लेता है। तो सबसे बड़ी समस्या तो ये है कि ग्रीन एरिया नहीं होता है, ठीक है, और सरकारी स्कूल बहुत कम होते हैं या पूरी कॉलोनी पे एक या दो सरकारी स्कूल आपको मिल जाते हैं। उसके बाद जो है, ठीक है, स्कूल की प्रॉब्लम होगी। जो सड़कें और नालियाँ होती हैं वो मतलब समझ रहे हैं ना बात को, सड़कें और नालियाँ ज़्यादातर मतलब कच्ची होती हैं या उबड़ खाबड़ होती हैं, बनती भी हैं तो हर पाँच साल में बनने लग जाती हैं, जिससे क्या होता है घर का लेवल जो है नीचे चला जाता है। तो आप जब उसमें घर बनाएं तो ये भी ध्यान रखना पड़ता है कि भाई हमें घर बनाते वक्त नीचे से कम से कम पाँच फुट, चार फुट, छः फुट ऊपर रखना ही पड़ता है, क्योंकि दस साल में गली जो है दो बार तीन बार बन जाएगी। और इससे क्या होगा, इससे आपका नुकसान होगा, क्योंकि घर नीचे चला जाएगा तो उसकी कोई वैल्यू नहीं रहती है, उसमें सीलन आएगी, पानी आएगा, पानी रुकेगा बरसात का अगल बगल का, तो ये सब समस्याएं रहती है, तो इनको ध्यान में रखिएगा, ठीक है। और पार्क तो मिलता नहीं है, हॉस्पिटल्स मिलते नहीं हैं, और जितने भी जो, आ, जो पब्लिक फैसिलिटीज़ हैं वो आपको थोड़ी समस्या होती है, ओके।
चलिए बात करते हैं जो पुरानी अनऑथराइज कॉलोनी उनका क्या है। देखिए जो पुरानी अनऑथराइज कॉलोनी है वहाँ आपको स्कूल भी मिल जाते हैं, ऐसी बात नहीं है, स्कूल भी मिल जाते हैं, आसपास एक आध पार्क मिल जाते हैं, सब में तो पार्क पॉसिबल नहीं है, लेकिन आसपास आपको पार्क मिल जाते हैं। अगर सड़कें चौड़ी हैं तो आप ऐसे कॉलोनी में प्लॉट ले लेना चाहिए आपको, क्योंकि आपके लिए बेनिफिशियल ही होगा, ठीक है। तो आई होप कि आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी, जो मैंने आपको बातें बताई हैं वो आपको समझ में आई होंगी और आपके लिए बेनिफिशियल रही होंगी और आपको डिसाइड करने में मदद करेंगी। तो दोस्तों अब बात करेंगे कि GPA की प्रॉपर्टी हमें लेनी चाहिए या फिर हमें रजिस्टर्ड प्रॉपर्टी में निवेश करना चाहिए। अगर आप इन्वेस्टमेंट के पर्पज़ से ले रहे हैं, यानी कि निवेश करने के पर्पज़ से ले रहे हैं, तो आप हमेशा GPA की प्रॉपर्टी ही परचेज करें। ऐसा क्यों है, मैं आपको समझाता हूँ। मैं ये नहीं कह रहा कि आप मतलब यही लो, वो तो आप पे डिपेंड है कि अगर आपका ट्रस्ट जो है टिकता है रजिस्टर्ड पे तो रजिस्टर्ड लीजिए, लेकिन उसके लिए आप ये सोचिए ना, आपको एक बड़ा अमाउंट बड़ा अमाउंट फंसाना है, ये भी सोचिए। कभी भी आप अगर अगर छब्बीस मीटर का ये प्लॉट लेंगे तो भाई बीस लाख से नीचे तो मिलने से रहा, और बीस लाख का एक तीस गज का प्लॉट लेके आप उसे पाँच साल दस साल छोड़ेंगे तो आपको कितना कितना रिटर्न मिल जाएगा? बहुत मिलेगा, पाँच लाख मिल जाएगा। अब ऐसा तो है, है नहीं कि बीस पाँच साल में दुगना हो जाएगा, पाँच लाख मिल जाएगा, इतना मान के चलिए, ठीक है। लेकिन अगर आप उसी बीस लाख को इन्वेस्ट करते हो, आप अगर ऐसी कॉलोनी में जहाँ पे रोड थोड़े चौड़े हो, ठीक है, सारी फैसिलिटीज़ हो, तो वहाँ भी थोड़ा महंगा मिलेगा प्लॉट, लेकिन इतना नहीं। ये है कि बीस पच्चीस लाख में आप सौ गज का प्लॉट ले सकते हैं। और अगर आप सौ गज का प्लॉट ले लेंगे और अगर आप चौड़े रोड पे ले लेंगे तो पाँच साल दस साल बाद वहाँ मार्केट ज़रूर बनती है, या फिर वहाँ पे डेवलपमेंट जब होता है तो आपकी जो पाँच साल की वैल्यू है उस बीस लाख की कम से कम मान के चलिए तीस लाख पैंतीस लाख ऐसे हो जाती है। हमारे सामने की बात है, मैं तो देख ही रहा हूँ पाँच छः सालों से। तो इसमें प्रॉफिट ज़्यादा होता है। बस एक चीज़ का खतरा रहता है कि फ्रॉड ना हो, और फ्रॉड तभी शुरू शुरू में ही होता है, मैं पहले बता रहा हूँ आपको, फ्रॉड लेने के बाद नहीं होता है, फ्रॉड तभी हो सकता है जब उससे पहले उस किया गया हो कोई फ्रॉड। तो जब आप ले रहे हैं उसी समय हो सकता है कुछ, बाकी जब आपने ले लिया, आपने कब्जा कर लिया, आपने बाउंड्री डाल दी, उसके बाद टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उसके बाद बहुत कम ही ऐसा देखने को मिला है कि किसी की ज़मीन पर, ठीक है, कोई और आके कब्जा कर ले, ऐसा नहीं हुआ, ऐसा बहुत कम देखने को मिलता है, ठीक है। अगर आपने कोई प्लॉट परचेज कर लिया है तो हम हमेशा कहते हैं अपने मित्रों से कि आप सबसे पहले उस पर बाउंड्री लगाएं, बाउंड्री लगा के एक छोटा सा दरवाज़ा लगा दें टेम्प्रेरी, नाम वाम लिख दें, फ़ोन नंबर लिख दें, बस, और आके हर महीने या फिर दो तीन चार महीने में एक बार विजिट करें उनके आसपास जो पड़ोस पड़ोस है उनका, यानी कि आपने जो प्लॉट लिया है उसके आसपास जो पड़ोसी हैं उनसे बात करें, उनसे टच में रहें। इससे क्या होगा कि आपकी प्लॉट पे, आपकी इन्वेस्टमेंट पे कोई ख़तरा नहीं है, क्योंकि सब लोग आपको आसपास जानते होंगे, कुछ ऐसी एक्टिविटी होगी तो आपको इन्फॉर्म भी करेंगे। तो इसीलिए ऐसे मामले में कोई फ्रॉड नहीं होता है और आप बिल्कुल सेटिस्फाई हो सकते हैं, आराम से रह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और जब सही समय आए तो उसको निकाल के फिर कहीं ले लीजिए प्लॉट, प्रॉफिट को रख लीजिए और उतने ही पैसे में कहीं और ले लीजिए। तो GPA वाली प्रॉपर्टी भी बुरी नहीं होती है, बस इसमें आपको ज़्यादा सावधानी बरतनी होती है, और जो रजिस्टर्ड होती है उसमें थोड़ी कम बरतनी होती है, ठीक है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।